बस आज इतनी धीरे क्यों चल रही है? दिलक नगर स्टॉप अभी तक आये नहीं है? सुनिये वाई साब, वाई साब, स्कोर क्या हुआ? 217 पे 4 अरे यार लगता है इस बार भी इंडिया हार जाएगी अरे नहीं नहीं, जब तक अपना कैप्टेन फ्रीज पर है ना, तब तक हम जीट सकते हैं देखते हैं हाई! हाई! अज तू भी लेट हो गई? नहीं यार, मैं तो टाइम पर पहुँच गई थी, पर पता नहीं, बस लेट हो गई थैंक गॉड, कि बस अब तक नहीं आयें पता नहीं आज बसको क्या हो गया हमेशा तो टाइम पर आ जाती है ना देखो ना, अब शेहर का टापिक भी इतना दिन बदीन बढ़ते जा रहा है कि कोई क्या कर सकता है इसलिए कहती हूँ बेबी, एक कार खरीद ले ये रोज-रोज का ना, बसका जंजटी खतम हो जाएगा ना बबा ना, अपने घर की EMI चुकाते चुकाते मेरी आधी सालरी खतम हो जाते कार खरीद ले, तो मेरी कमर ही तोट जाएगी तो अपने बास को की नहीं बोलती सालरी बढ़ाने के लिए वैसे भी, वो तेरे किसी भी बात को इंकार कहा करते नई, नई, ऐसा कुछ नहीं है अरे, बस आगी अरे, बस वहाँ क्यों रुख गई इसका स्टॉप तो यहाँ है ना, पता नहीं चल, चल के देखते हैं चल, चल दर्वाजा खोलो, अरे भाईया, दर्वाजा खोलो कोई खोली नहीं रहा यह पस में इतनी गंदी बद्बू कैसे सबके सब सो रहे हैं क्या चक्कर क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा उद्धे, उद्धे उद्धे, मदू ओ गॉड, यह सब लग हम मर चुके अज़ा जाए इन मुजिर्मों के होसले दिन बदिन बढ़ती जा रहें सालूं के सब, एक नहीं, दो नहीं, पूरी की पूरी बसकर सभी लोगों को माड़ा लोगों उन्हें आ यार, पत्ता ने क्या होत्ता जरलों, जरा-जरा सी बाते लड़ाई जगड़ा, मार काड, तेरी बैट क्या वह, कुछ पत्ता चलाए? नए, सर, अभी भी चेकिंग चल रहे हैं यंदर सर, दोलड़कियां बज्जी हैं, लेकिन ब्योश्य है अभी कैसी तभी आता है इन लोगों के? सर, इन्हें थोड़ी देर में होशाज आएगा क्या बता चलाए, अंदर रेडियेशन है क्या? नहीं, किसी तरह के रेडियेशन नहीं है मैंने अच्छी तरह से चेक किया इसका मतलब हम लोग अंदर जा सकते हैं? जी जा सकते हैं तैंक यू मामला तो जहर कही लग रहा है सारूं के साथ सार, इतने सारे लोगों को एक साथ जहर दे दिया मुझे तो लगता है इस बस की हवा में ही कोई जहरीली गैस गुसकई है जिसकी वज़े सब मर गए शालूं के साब आपको क्या लगता है? कि कौन सी गैस हो सकती है? अब यह तो टेस्ट करने के बाद ही पता लगेगा कि कौन सी गैस है सारूं के साब जरा यह देखिए यह करीन कलर का यह सबस्टेंस है यही तो जहरीलाक एमकल नहीं? हो सकता है अभी जी? ऑफिसर्स दोनों लड़कियों में से एक लड़की को होश आच चुका है फ्रेडी सचिन तुम लोग पूरी बस को अच्छी तरीके से चेक करो देख वो जहरीलाक केमिकल कहा से आया है, चेक करो स्रेया? सर बात कर सकते हैं उनसे? जी, उनसे बात हो सकती है अब यह कैसे तवियत है आपके? मैं ठीक हूँ, सर मगर यह सब हुआ कैसे? यह तो आप ही बताईए अच्छा यह जब बस रुकी तो आप में से बस में से किसी को उतरते या किसी आदमी को बस में चड़ते हुए देखा क्या? नहीं, सर, ना तो कोई उतरा, ना ही कोई चड़ा जब इनने बस का दरवस खोला तो देखा कि वहांपर बहुत सारी लाशे पड़ी हुए थी पूरा का पूरा शम्शान बना होता, सर और सर, उसके बाद, उसके बाद हम लोग बेहोश हो गएते आप इनको होस्पिटल ले जाएए जी जी डर्साप, कुछ पता चला गया? आपी जी, तिये देखो, जहर ने चमडी पर अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है सबकी चमडी पर हरे-हरे दाग आना शुरू हो गए, देखो सबकी जी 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 जाएए जीए जो जी जी देखो जगह जगह से चमडी हो गई है ना? यह लेकास्ट संडाइल नान के जहरी ली गैस की वज़े सो भी है उस जगैस की वज़े से मोथ हुई है नोगे लेसकॉत्सांडाइल यह किस तरह की गैस है? बहुत ही खतर्नाक और कम पाए जाने वाली गैस है एक एसा बायो केमिकल एजिंट जो आसानी से किसी की हाथ नहीं लग सकता है। आसानी से नहीं मिलता है। इसका मतलब है शहर में ऐसे बहुत कम लिबाटरी सहें जहां पर इस तरह के केमिकल्स मेलते हों है। फिर चार-पास लबरेटरी ऐसी होंगे। पंखा यह एसी बस थी? बस बे तो इसी बस थी? एक्षैक लिद है। और आतंकवादी यह बात जानते थे। इसलिए उन्होंने एसी बस चुनी जिसे इंग बचारों को बचने का मुखाई नहीं मिला। और एक बात, अगर यह ग्यास किसी बी तरह इंसान के शरीर में चली जाए। तो साथ से दस मिनिट के अंदर उसकी मौत तो निश्चित है। जिसने भी यह किया है। बहुती बड़ी प्लाइनिंग, बहुती बड़े मकसद के साथ किया है। एक बड़ यह पता चल जाए कि यह केमिकल आया कहां से, किस लिपार्टरी से, तो मकसद भी पता चल जाएगा। अविनित, क्या पता चला? सबी लाप्स को जानकारी बेज़ती है, जैसे पता चले हो, वो केमिकल कहां से गाया हूँ है, वो लोग हमें इंफॉर्म कर देंगे। सर, सर मैंने तक्रीबन सारे पैसंजर्स की डीटेस्ट चेक कर ली है। किसी का भी आपस में कोई संबन नही है। जो लोगों में दैशत फैलाना चाहते हैं। आतंगवादी संगटन, सर, बॉम ब्लास के बाद ये कौँछा नया तरीका अपना लिया है इन लोगोंने। अभी तो सक्षर बस में हुआ है। तल्कोशेर कहीं भी हो सकता है, किसी भी भीड़ भाणवाली लाखे में। श्र, डॉक्टर सालुं के कहरे थी कि वह क्यमिकल हवा से फैलता है। वह सकता है वह क्यमिकल बस के एसी के जरीए पहलाया हूँ। हो सकता है। और यह भी हो सकता है कि उसने किसी बैग के अंदर वो चीज रखिया है हाँ सर और वो बैग बस में रखके अगले स्टप प्यूतर गया होगा वो बस के टिकर के माशीन लेके आओ देखो कितने लोग चड़ेते बस के अंदर सर यह भी तो हो सकता है कि वो आतंकवादी सुसाइड स्कॉड का हो और पैसंजर्स के साथ वो खुद भी मर गया हो वो सकता है बस के अंदर जितने लोग मरे थे सब की बाड़ी के शिनाख्त हो गई नहीं सर अब भी कुछ बाकी है सर कुल मिला के 35 लोग चड़े थे बस में 35 लोग और अमें लाशे मिली हैं 22 लोगों की मतलब 13 लोग बस से नीचे उतरे हैं और सर जहां से बस शुरू ही थी वहां से लेकर तिलक नगर जहां बस मिली टोटल पांच बस स्टॉप्स हैं तो इन तेरा लोगों के बारें पता लगाते हैं और पांचों बस्टॉप में उतरे थे बस को अच्छे तरीके से चेक करना होगा और बस के अंदर जो बैग मिले थे उनको भी छान मारते हैं सर, सर, यह जातिन है गाड़ियों के पुर्जे-पुर्जे की अच्छी जानकारी है ऐसे जातिन, बस का ऐसी अच्छी तरीके से चेक करो, देखो कोई छड़कानी तो नहीं की गई है ओके सर्व एसी का वेंटिलेशन चेक करो, देखो कही हरा रंग डिख्था है क्या सारा सामांध्यान से चेक करना, बाइस नहीं की मौथ हुई है, कुछ भी हो सकता जातिन, बाइस प्राइस प्रेड़ गो यझाने झाले में भी जान्यूम्स घरक प्रेड़स प्रूट्या थक्रणी के भी लिए अपर इप खेड़ जिए झाले मैं एक लिए खाव कर दो ठीस है वेसा दो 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 खाती हाम एगा? वे... और तो तो उन गरीवी है? इसमें के विकल नहीं हो सकता? सर इन बाइस में तो कुछ नहीं है सारे दर भी कुछ भी नहीं मिला नहीं सर कुछ भी नहीं है कमाल है सारा सामाल चेक कर लिया अपर क्यमिकल का कहीं कोई नाम और निशान नहीं शायब इस बस में कुछ मिला? सर इसी में तो कुछ नहीं मिला कमाल है अगर बस में अगर नहीं है तो वह जहरीली गैस आई तो आई कहां से वह एयर फिल्टर चेक किया? यह सर, कुछ नहीं मिला उसमें भी अगर वह जहरीली गैस नहीं आई है बस के अंदर तो फिर गैस आई कहां से अगर अगर कुछ पता जलता तो पून करो मुझा ऐसा किसे हो सकता है तर तो फिर यह केमिकल आया कहां से तो यह केमिकल आया कहीं आई सपास से यह अगर यह केमिकल गैस फॉम में है तो सकता है किसी ने चोटी सी बॉटल में टाव के लाया तो बैक फिर से चेकरने सर इस बैक के अंदर कुछ है कि अजगा ने कुछा के अजगा यह कि अजगा यह कि अजगा यह अजगा जिसमें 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 रखा गया था तर इस बाइक अंदर भी वह राया लगा हुआ है सर बॉटल को देख के तो लगता है कि यह और निरी बॉटल है और बॉटल के अंदर केमिकल हाथ से डाला गया होगा इस शीद निम्म सोला पे काँ बैड़ा ना सर सर शीद निम्म सोला पे को राजेश है सर राजेश? तो राजेश आतंगवादी है नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेरा राजेश आतंगवादी नहीं हो सकता से यह नहीं कह रहे हैं कि आपका बेटा आतंगवादी है हम तो सिर्व यह कह रहे हैं, कि आपके बीटे राजेश के बैग में से आमें, वो किमिकल में लीए। नहीं, सर्वर किसी ये वोटर, मेरे राजिस्के ब्लागवार रखतीयोंगे. मेरे मेरे अथो पॉस्सी ना साथा था, सर्. मेरे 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 अथो शोट्प्यार इंचे ये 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 था, सर्. सर्विस्मास केचे, वेसन नहीं हो सकतु. मेरे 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 अथो, सर्. सर, अन्नर कुछ नहीं मिल्ला. दिख्या, सर, दिख्या, आप तुम्यस्मास हो ना, क्या हमले शरीम लोगे? यह तो बेटी की पॉत्ते हैं, हमें आदा कर्णियों, रहीसें कसरी सिलजाओंडे. आप हमें गलत समझ रहें, हम आप इल्जाम नहीं लगा रहें, हम तो सिर्फ पूछताच कर रहें. आप लोग एक बार भी नहीं सोचते हैं, कि आप लोगों की यह पूछताच किसी का दिल दुखा सकती हैं, तुम कौन हो? वेगा, राजेश की मंगेथर. अफिसर, कुछ पता चला? राजेश और इसके दोस्तों की मौत का जिम्मेदार कॉन है? क्या? उस बस में राजेश के दोस्त पी थे? जी हाँ, उस बस में उसके साथ दोस्ते, जो उसी के ओफिस में काम करते थे. कहिए सारा कियाधरा ओफिस में किसी दुष्मनी को लेकर तो रहे? पर सर, अगर राजेश के ओफिस में ऐसी कोई प्रॉब्लेम होती तो वो मुझे बताते? ज़ूर बताते मुझे. यह अस्तमा का पंप किसका है? राजेश का. यह? राजेश को अस्तमा था? यह, सर, बहुत सेरियूस अस्तमा था. अच्छा, यह अस्तमा के मरीज तो इस तरह का पंप हमेशे अपने पास रखते है, ना? जीत. लेकिन, सर, हमें राजेश के बैग में और उसकी जेब में कोई अस्तमा का पंप नहीं मिला था. यह किसा सकते है, सर? मेरे वेटा राजेश, बिना अस्तमा पंप के घर से बाहर ही नहीं जाते थे. यह तो एक्स्ट्रा है, अब अरजेंसी के लिए घर में रखा है. कहीं, ऐसा तो नहीं कि वो बैग राजेश का था ही नहीं, बलकि बदल दिया गया था. हाँ, सर, खुनी बैग बदल कर तिलक नगर से बस्टॉप पहले, यानि कि श्यामनगर के बस्टॉप पे उतर गया होगा. अभीजीत, अंदाजा बिल्कुल सही निकला, वो जहरीला कैमिकल इस बॉटल से ही छोड़ा गया है. सर, इस छोटी सी बॉटल में 22 लोगों को मानने की शमता है. अकल बड़ी के भैस? अबे, कौन सी सोच में डूब गया? भैस बड़ी होती है ना? देख, अकल तो छोटे से सिर में भी रह सकती है, मगर भैस को रखने के लिए इतने बड़े तबेले की जरुरत पड़ती है? सर, सही बात है. चुट्टी होगे, पहले एक ता, अब दो होगे. सरी, यह काम कैसे करता है? देख, यह बटन एक तार के जरीए इस बैटरी से जुड़ा हुआ है. जैसे यह बटन दबाया, यह तार गरम होने लगा. इतना गरम हो गया के बाद में यह डिसकनेक्ट हो गया. टूट गया. और जब यह जलने लगा तो धीरे धीरे इसके अंदर की गैस बहार निकली और उसने तबाई माचा दी. यह बटन दबने और गैस निकलने के बीच कितना टाम लगता दूट साथ से नबबे सेकेंड थे बटन दबा के भागने के लिए. सर फिर तो यह राजेश तिलक नगर से एक स्टेंड पहले ही उतर सकता था. तर भी ए बस में क्यों बैठा रहा? यह राजेश सौफफ़एर इंजिनेर था ना? हाँ, सर. किसी एमर्पी कंपनी में काम करता था और महिशनगर में रहता है. सर, मैंने शहर की सारी लाब्स में पता कर लिया. कहीं से भी किसी भी केमिकल की चोरी नहीं होई. कहीं से भी नहीं चुराया केया तो फिर वह खतरनाक केमिकल राजेश के बैंग में आया कहां से? यहां असपास तो कोईच दिखने ही रहा, ना कोईच पान वाला ना कोईच चाय वाला. पूछे तो किस से पूछे? सर वो सामने सालक के उस पार वो पेपर वला दिख रहा है. उस ते जलके पूछें, चलो. सुनो जरा, तुम्हें कल सुबह साड़े याठ से पॉने नौ के बीच किसी आदमी को इस बैक के साथ देखा था? वहां बस से उतरते हुए. साड़े आठ और नौ के बीच, अरे हां साब, साड़े आठ और नौ के बीच, क्या मस्च शुटिंग चल रही थी साब, अब उसको चोड़के कोई है, ये हैंडवेक देखेगा क्या? शुटिंग? कैसे शुटिंग? साब, वो सीरेल आरे ना, क्या नाम है उसका साजन सजनी, साजन सजनी का प्यार, उसकी शुटिंग चल रही थी साब. क्या मरेती है शुटिंग? शुटिंग, आये ना साब दिखाता हूँ, आये दिखाता हूँ, शुटिंग इधर चल रही थी साब. इधर हिरो खड़ा था, इधर हिरोईन खड़ी थी, या मस्च दायलोग बोर रही थी साब, देख्के तो मज़ा आगया मा कसम. हीरोईन यहां पे और हीरोईन यहां पे खड़ाता हूँ, और यह बस स्टॉप इग्जैक्टली इसके पीछे है, अच्छे यह बताओ के क्यामरा कहा लगावोगी? यह साब, जब हीरो इधर खड़ाए हीरोईन इधर खड़िये तो कैमेरा तो इधर हुगा ना साब? गैमरा वहां पे, हीरो-हरोईन यह है और ठीक पीछे बस टखरते साइद बस से उठरने माले यात्री उस कैम्रा में देखे हूँ? हाँ, यह हो सकता है, यह शुटिंग किर्नी तर तक चली थी, अरे साब बात यह ना साब, जो डायरेक्टर था बहुत खडूस था, हर बास पे काट, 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 एक ही डायलोग कुरे, दो धाय गटे, टीक, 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 क्या ना मता इसी रेल का, साब लगता है आपको भी शुटिंग चड़ी है, जा कर देखला ना साब, चलो, राहुल, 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 वह तुमसे प्यार करती हूँ, राहुल, तो छोड़ दो इस दुनिया, कुर्बान कर दो जाहाँ, और आजाओ मेरी वाहुल, आई, बेटिटेक ता अगर इसी शौड में पूरा धिन निकल गया, तो प्रोडूसर तो मेरो बेंट बजा देगा, सुछी ता का बजन इतना जादा है कि मेरा वैलेंस भी कड़ जाता, मेरे वजन को दोश मत दो, अगर जी में तुमने ज्यादा महनत की होती ना तो आज ये नौ यह क्या बात करनी है हम लोग सियाइटी से हैं लेकिन सर मेरे पास यहां शूट करने की परमीशन है यह देखिये से यह लिटर है इसकी जरूत नहीं है हमारे यहां आने की वज़ा कुछ और ही है वो क्या सर आप लोग कल सुबह शाम नगर बस टॉपर शूटिंग कर रहे था जी हां उसके सामने वाली सड़क पर तब तो आपको पता चली गया होगा कि कल वहां से कुजरने वाली एक बस में पाइस लोगों की मौत हो गए जी मैंने अखवार में पड़ा था काफी बुरा हुआ अब आपके शूटिंग की फूटिज देखना चाहते हैं चायद आपक हई चाहते हो आपके शॉष हम आपकी बांजिए अपर आद मत्या आख ट्राम प्रश्टर तूम् पागल हो गए हो एक सके ने कि पर आपके बारेद लग्स करो बंसकर है सियार ट्रैवल्स की कि इसके आगे प्लेकर आगे प्लेकर आगे कि पॉसकर इसके हाथ में भी बिल्कुल वैसा ही ब्यागे जैसा राजेश का था कि इसके फॉटो हर अख़ार हर नियुस चैनल में ते देता है कोई तो पैचाने एए अगे प्लेकर को यह अज़ी सद्दक से गली तर क्या हमें? चलो गली में चल कर तेका लेखा है इसी गली में खुषा था नवादी? हाँ, गली तो यही है अरे लेकिन यह कली तो वहाँ जाके खत्म हो जाती है डेड एंड हमाप वह सकता है वह इन ही में से किसी बिल्डिंग में रहता हो या यहां आया हो एकाम करो तुम लग बिल्डिंग्स बजा के पूछताश करो तब तक मेर अस्ते के आपनी से पूछता हो अरे बाई, तुम रोज आपना ठेला यही लगाते हो हाँ साप, हम सवेरे साथ से रात के नो बजे तक यही ठेला लगाते हैं तब तो तुम ने कल सुबह जरूर एक आदमी को इस गली में घुसता हुए देखा हो उसके हाद में एक मैग था आप कल सवेरे साप हाँ साड़े आट से पौने नौ के पीच में अज नहीं साप हमने नहीं देखा सर बिय्डिंग के सारे वाच माòng से पुश्चताश की सर उनका कहना है कि उन्होंने किसी बैक हाले आदमी को नहीं देखा और नहीं ऐसा कोई आदमी बिल्डिंग ने रहता है कमाल है आगे रास्ता बंद किसी बिल्डिंग में गया भी नहीं, तो फिर वो इस गली में घुसा क्यों? सिर्फ यह ऐसा तो नहीं कि वो आदमी यहां पे सर बैक चुपाने के लिए आदा बैक चुपाने? हाँ सर, जैसे ही वो पस्य उत्रा, उसने सोचा होगा के बैक को कहीं चुपा देता हूं नई साब कल तुम्में बेमार था साब कल में आय नहीं था साब इसका मतलब कल का कच्र आभी भी इस डिब्बे महीं होगा, चेक करो मिल गया सर यह रहा में आख समझ के लिए अंदर कुछ भी हो सकता यह रह राज़ेश का स्थमापाँ प्तुम्म यह रही राज़ेश का स्थमापाँ लिए बैक राज़ेश का ही है सर्थ टॉक्तर तारिका को राजेश के बैग के ऊपर से एक खास आदमी के उंग्यों के निशान मिले है अच्छा, कौन है वो? सर मुन्ना नाम का पुराना मुश्रिम है दो साल पहले गंस की स्मग्लिंग में पकड़ा गया था मुन्ना? पंकच, अपने डेटर चेक करो, निकालो इस मुन्ना का इतियास मुन्ना? सर, मुन्ना ने काफी प्लानिंग की होगी इस सब के लिए राजेश पे नतर रखी होगी और ठीक राजेश के जैसा ही बैग बदार से करीदा होगा ताकि उसे बदला जा सके सर, ये देखे, सर, समगलिंग के लावा मुन्ना सुपारी लेके खून भी करता है मगर इसका कोई एड्रेस नहीं है सर, एक हरिया नम का आदमी भी काम किया करता था इस मुन्ना के साथ मैं जानता हूँ इसे, बाद में वो खबरी बन गया सर, ये मुन्ना तो सुपारी किलर है, फिर ये आतंकवादी उनके साथ कैसे मिल गया पैसे को लालज दिया होगा, बन गया, सुपारी किलर से आतंकवादी सर, इस मुन्ना का बता चल गया सर, का है, पीपटवाडी में कहीं अपना अड़ा बना के रखा इसने पीपटवाडी, इस मुन्ना बेटा को लोरी सुनाने का टाइम आ गया है मुन्ना एक अतनक वाती है, समाल के है, कुछ भी हो साता है कुछ निये, सार, कुछ निये? कुछ निये, सार, इस मुन्ना तो नोदो गया रहा हुग्या? श्रिया, अपरादी अक्सार अपराद करके, अपने ठीकाना बतल लेते हैं एक काम करो, अच्ची दर्से थलाशी लाओ, कुछ नो कोच जरू चोड़केगे आवगे मुन्ना शार झाल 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 कुछ मिलाए के निकल? इस नोटपैट पे कुछ लिखा गया था पर कुछ दिख नहीं रहा है, साब बोटाए, साब, देखो कुछ काम काई किया? साब! आश्रे, आश्रे! साब, बस का टिकेट मिला है एक बात तो पक्की हो गई कि वो बैग उस बस में मुन्ना नहीं रखा था उस ही बस की टिकेट है और टाइम और टेट भी मैच कर रहे है लेकिन यह क्या? मुन्ना ने बस एंडी नगर से पकड़ी थी? पीपटवारी से नहीं? पर सर, मुन्ना को एंडी नगर बस्टोप जाने की क्या जरोट पड़ गे? उसके लिए दो पीपटवारी का बस्टोप जादा नस्दीक पड़ता वो इसलिए क्योंकि शायद मुन्ना एंडी नगर में किसी से मिलने गया था इस नोटपैड से एंडी नगर के घर का एड्रेस मिला है, सर. एंडी नगर? हमारी अगली मन्जिल एंडी नगर के एग़ार है. हो सकता है मुन्ना के यह नहीं, ठीकाना? सुद्र वाजा कुला है, लगता मुन्ना अंदरी है. समाल के. सुद्र शराप की भुगा रहे हैं? माइगाट! समाल के. समाल के. लगता है स्यादा शरापी के बाट्टा पे बेहोच हो गया. यह प्योज नहीं है, बल्किस की मौत हो चुकी. यह दु मुन्ना नहीं है? अगरी है को अगर? सर, इसका नाम सनी है. इसके पास में यह ट्राविव लेसंस है. सनी? मुन्ना जैसे आदमी के पास, सनी का अट्रस कैसे है? यह काम करते हैं. उर्य कर को चाल मारते हैं. देखते हैं क्या मिलता है? अगरा नाचर राविव यह राविव यह राविव यह श्रीelles बीमय क्या मिलता है. इसका अगरा है. इसका प्राविव गिव यह दिलता है. वह प्रणविजे यह भी तुस पस में था इसकी भी तुम आतों चुके सब फोटो देखे तो लगता है कि यह सणी और रणविजे एक दुसरे को जानते थे और लगता है गहरे दोस्त पे थे यह कितने गहरे दोस्त है इसके बारे में तो रणविजे के परिवार वाले पताएंगे सन्न और अन्विजे बच्मन के दोस्ते बच्मन के दोस्तiden? बाचोप ने स्कूल और कॉलिड सब एंगी साथ गिया दा पाचोप ने? माज़ अब किन पाचोप की बात कर रही है? सन्न ऐ अन्विजे कि तीन दोस्त और वी थे उस वसमने आमीर, भुदह और राजेश राजेश भी इन सब का दोस्त था इसका मतलब यह कोई अधंगवादी हम्ला नहीं है बल्कि कोई तो ऐसा जरूर है जिसने इन सब को ऊपर महुचा दिया किसने मारा है उन बच्चों को उन बच्चों की तो किसे से कोई दुश्मनी नहीं थी किसी ना किसी से दुश्मनी जरूर थी माताजी वरना खुनी ऐसे ही उनके पीछे नहीं पड़ता इन बांचों के अधीद के बारे में पता करना होगा मैं सालूं के सर की रपोर्ट आ गई है सेर इस रपोर्ट में साफ साफ लिखा है कि स voting in a bath tub में सानी के बात प men K uncom अगर चरह जोग दोग दोग ली टा था बाद साफ लिखा है सञ्व ते को रख वाला इंजेक्शन दरबा एग दी आगया कोई भी आजमें ड्रग्स नेगा अपने हाथ में इंजेक्शन लगाएगा बादू में लगाएगा गर्दन के पीछे Chief Nãoowych हुआ कुछ ऐसा होगा कि मुन्ना ने सद्नी का दर्वाजा खळड़ाया सद्नी ने बारव खोला और अंदर जाने के लेए पीछे मुड़ा तो मुन्ना ने वा ड्रग्स वाला इंजेक्शन उसके गळ्दन के पीछे कुप दिया संदी वेवथ हो गिरगया मुन्ना ने उ को एक्सिडेंट की शगल दीगे ठीक उसी तरह इस बस वाले अमले को आतंकवादी घटना बना दिया हुँ हम हम सोचते रहे कि इसके पीछे आतंकवादी संगठन का हाथ है तो कि यह खून है खून सनी की मौत हुई छे से साथ बजे के बीच मतलब छे से साथ बजे के बीच सनी का खून करने के बाद मुना एंडी नगर के बस टॉप पहुचा और वहां उसने पॉने आट बजे की बस पकड़ ली तिर मौकर देख के रास्ते में वो कैमिकल वाला बैग राजेश के बैग के स सनी पे खून का एक्जाम लगा था मगर आयन वक्त पे कवाहों ने कोर्ट में आने से मना कर दिया और सनी छुट गया अच्छा उन कवाहों में कहीं रनविजय उसके तीन दोस्तों नहीं थे हां सर वही लोग थे ठीक का आपने खून किसका हुआ था किसी मोनिका नाम की मेरे मोनिका को तो इंसाब दिला नहीं पाया अप लोग इसलिए आपके पती खून करके बैदला ले रहे हैं यह क्या कह रहे हैं आप बिलकु ठीक कह रहे हैं ज़रा बुलाई हो नहीं कहां से बुलाओं मर चुके है वो यहां उनकी भी मात आ चुकी जी यहां एक बुडे आपके कंदों में इतनी ताकत नहीं होती कि जवान बेटी के अर्थी के साथ कानून के नाइन साभी को पोश भी सह सके जब कानून ने मोरे मोनिका के खुनी को आजा चुड़ दिया तो वो यह परदाश नहीं करपा है आथ हुद्य कुर लिया उन्होंने बहुत बुरा हुआ आपके साथ प्लीज समाली है अपने अपको देखिये माजी आपके परिवार के साथ जो कुछ भी हुआ उस बात का बेहद अफसोस है मैं पहले आपकी बेटी मोनिका और उसके बाद आपके पती बात दरसल यह है कि कोई तो है जो मोनिका के खुणी और उसके दोस्तों की जान ने रहा है क्या मोनिका का कातिल मारा गया यह किसने किया हम भी यही पता लगाने की कोशिश कर रहा है ज़रूर कोई मोनिका के पास वाला ही होगा नहीं लेकिन जो भी यह कर रहा है न मेरी उनका बदला ले रहा है। वो सिर्फ आपकी बेटी के खुणी को ही नहीं है। बलकि साथ-साथ कई मासूम लोगों को अपना शिकार बना चुका है। अब अगर ऐसे आदमी को आप दुआ देने, माजीब मुझे नहीं लगता कि अच्छी बात होगी। माजीब मौनिका का कोई भाई है। जी नहीं, वो हमारी इकलौती संतान थी। तो रहो सकता है कि आपकी बेटी मौनिका किसी से प्यार करती ह। हाँ, वो और संजे एक दूसर से बेहत प्यार करते थे। शादी भी होने वाली थी उनकी। पर वो तो बहुत नेक लड़का है, वो ऐसा नहीं कर सकता। वो कितना नेक है वो तो हम पता करी लेंगे। संजे, यह क्या वाखवास कर रो मुन्ना तुम। सारे पैसे नहीं तुम्हें दे चुका हो ना। संजे साहब, सारे नहीं आधे पैसे हैं। क्या मतलब? मतलब वो सारे पैसे चार लोगों को मारने के लिए दिये गए थे। उनके साथ अठारा लोग और मारे गए। उनका क्या? वो क्या मुफ्तमी मारे गए? देखो मुन्ना, यह तो सरा सर बहीमानी है। मुझे पैसे चाहिए पैसे तेखो मनना, तुम्हे तुम्हे शरुवाद से पता था कि प्लैन के साब से बस में बस में जितने भी लोगोंगे वो वो सबके सब मारे जाएंगे ताकि वो वो चार दूस मारे जा सके, पुलिस को यह एक आतंगवादी हम्दा लगे, अब मेरे पास वार पैसे नहीं है, तुम तु प्लीज जाओ खीक है, कोई बात नहीं है, सारे सबूत हैं मेरे पास, पुलिस को तुम तक पहुँचने में साधा टैम नहीं लगेगा खीक का, मुझे पहले ही सोचना चाहिए था यह क्या करें संजय, मुझे मतमाना ना, ना, मुन्ना, ना, अधूपर म, मुझे मतमाना जो आत्मी 22 लोगों को मरवा सकता है, वो तुझे नहीं मान सकता संजय, मुझे मतमाना C.A.D. एड़ो, एड़ो मैंने कुछ तेकिया सर, इस अब इस गुंटे मुन्ना ने किया है अब पताईए, बासमे मैठे लोगों को अमार दिया सिने अब पता है, तुम नहीं किया यह साम मोनिका के कून का बदला लेना चाहते ते ना तुम नहीं सर एड़ो एड़ो मेरे की हैसाथ क्या करता मैं तुम अपने बदले की भावना में यह भी भूल गए कि जिनलोग extract की ज़ा तुम ने लिए वह कि से का प्यार 1 को छल्म हेदैं की अजन से करते ले कैसम इसलिए मैने उनको स्था दू है स्था तुम ने दी वही गलत्किया आर्म की भलोसा करतें, सच को सामने लाने की कोशिश करतें तो शायद, मोनिका के खुनी को सजा हो जाती, लेकिन अब तुम तौनों को सजा होगी, वो भी पॉसी! अबॉसी!